विधायकों की खरीद फरोख्त को लेकर देर रात जारी हुए एक प्रेस नोट के बाद Rajasthan में सियासत और गर्मा गई है। कांग्रेस के 24 विधायकों की ओर से मुख्य सचेतक महेश जोशी और उप मुख्य सचेतक महेंद्र चौधरी ने एक संयुक्त प्रेस नोट जारी किया, जिसमें कांग्रेस विधायकों ने संयुक्त रूप से बीजेपी पर खरीद फरोख्त के आरोप लगाए हैं और साथ ही कहा कि भ्रष्ट अधिकारियों के माध्यम से राज्य की जनहितकारी सरकार को गिराने की साजिश बीजेपी रच रही है। प्रेस नोट में यह कहा गया कि हाल ही में हुए राज्यसभा चुनाव में बीजेपी ने खरीद फरोख्त के प्रयास किए, लेकिन कांग्रेस निर्दलीय बीटीपी, आरएलडी और अन्य दलों की एकजुटता के कारण बीजेपी को मुँह की खानी पड़ी और इसके बाद भी बीजेपी सबक लेने के बजाय सरकार को कमजोर कर गिराने का षड्यंत्र रच रही है। विधायकों का यह आरोप है कि उनके पास स्पष्ट जानकारी है कि बीजेपी के शीर्षस्थ लोग इस षड्यंत्र में शामिल हैं, जो कांग्रेस के विधायकों और समर्थित विधायकों और साथ ही अन्य से संपर्क कर उन्हें तरह तरह के प्रलोभन देकर गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। विधायकों ने संकल्प व्यक्त किया कि कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीतकर आए हैं, उनका नैतिक कर्तव्य बनता है हम सभी पार्टी के सिद्धांतों और नीतियों पर समर्पित भाव से जनसेवा करें।